अगर तुम में हिम्मत हो कि हजार लोग तुमारे पीछी खड़े हों, तो तुम सिर्फ एक ही जांग जीत पाओगे. अगर हजार लोगों ने हिम्मत जुटा ले कि तुम उनके सामने खड़े हों, तो पुरी दुनिया जीत चाओगे. पुद्रत का परिश्मात देखू, उस राग्द दो गट टाय होई, कीजीफ भी मिल गया और वो भी बैदा होगे. केजीफ चैप्टर टू रिलीस से पहले ही सुपर हिट फिल्म कैसे बन गई और इस फिल्म की कहानी क्या है? बाहु बली और टू पॉइंटो का रिकार्ड कैसे तोडने जा रही है? मैं आपका स्वागत करता हूँ बॉले गराथ के फिल्मी गलियारे में. दो हजार अठारा के दिसंबर में एक फिल्म आई एजियफ इसका फुल फॉर्म हुआ कोलार गोल्ड फिल्ड्स, कर्नट सिनेमा इतिहाद की सबसे सफल फिल्म, आल टाइम, वर्ड वाइट कलेक्शन, दो सो पचास करोन के पार. हिंदी में डब होकर रिलीज होने वाली फिल्मों में बाहुवली फ्रेंचाइजी और 2.2 के बाद तीसरी सब ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म. इंट्रेस्टिंग बात ये है कि ये सारी अचीब में कहानी के एक टुड़े को मिली है. आधी कहानी अभी आना बांकी. जिस फिल्म में बची हुई कहानी दिखाई जाएगी उसका नाम होगा KGF चैप्टर 2. KGF के पहले हिस्से में हमें कोलार गोल्ड फिल्ड्स में अपना एक छत राज कायम करने वाले गरुणा की कहानी दिखाई गई. गरुड़ा सोने के इस खान का मालिक था और यहां काम करने वाले लोगों पर बहुत अत्याचार करता था. रॉकी याने की राजा कृषप्याप बैर एक गरीब घर का बच्चा जिसकी माँ पैसे की कमी से इलाज ना मिल पाने की कारण मर गई. लेकिन उसने मरते समय अपने बेटे से बचन लिया कि वो बड़ा होकर बहुत ताकत और पैसा कमाएगा. रॉकी इनी चीजों की तलास में मुंबई आया और जल्द ही रॉकी भाई नाम का एक डॉन बन गया. उसका बड़ा होता नाम देखकर कोलार खान को हत्याने के लालची लोग उसे गर्वणा को मारने के लिए सुपारी देते. पहली बारे में फेल होने के बाद रॉकी गर्वणा को उसके गढ़ में यानि खान में ही मारने का प्लान मनाता है और मार भी देता है. पहले फिल्म यहीं खत्म हो गई, अधीरा गर्वडा का चाचा है, सोने की खान के मालिक शूर वर्धन ने अधीरा को नजर अंदाज कर अपनी विमारी के बाद खान को सम्हालने की जिन्मेदारी गर्वडा को सौंप देता है, इस बास से अधीरा नरास्त, फिल्म के पहले हि पर अपना कबजा चाहता है। इससे उसे बहुत सारा पैसा मिलेगा और ये सब तब संभव हो पाएगा जब उसके पास पाकत होगी। मतलब वो अपनी मा को दिये हुए बचन को पूरा करने के लिए ये सब कर रहा है। सारी टसल उस खान को लेकर है। इसलिए केजियर 2 में रॉकी और अधिरा आमने सामने होंगे। साथ में कई और खिलाडी होंगे जो कॉलार गोल्ड माइन पर अधिकार करना चाहिए। पहले फिल्म में सिर्फ गर्वा को मारने की कहानी दिखाई गई थी। इसके आगे क्या होता है और फाइनली कहानी कहां पहुंचती है ये हम फिल्म के दूसरे हिस्से में देखनी को मिलेगा। लेकिन यहां मेल लड़ाई अधिरा और रॉकी के बीच है। इस फिल्म में कन्नट फिल्मों के सुपरस्टार यस अपने रॉकी के किरदार को आगे बहाएंगे। और कहा जा रहा है कि ये फिल्म बाह बली और 2.0 से भी बड़ी फिल्म साबित हो और बॉक्स आफिस पर कम से कम 3,000 कौन रूपय का बिजनेस करेगी। तो दोस्तों आप हमें कमेंट करके बताइए ये फिल्म बॉक्स आफिस पर कितने करोन का बिजनेस कर सकती है।